हलो फ्रेंड्स, वेलक़म टोगव कॉवेक्सपेरिमेट दोस्तो आज हम आप लोगो इस ड्रिल मसीन से एक बहुत कमाल का जुगाड बताएंगे धोस्तो जनरली दोस्तो इस ड्रिल मसीन को लोग दिवाल में छेट करने के लिए या किसी रखड़ी के समान में छेट करने के लिए उस करते हैं लेकिन क्या दोस्तो आप इससे कुछ कट कर सकते हैं जैसे कि कोई लोह का समान काटना वो आपको तो आप इससे कट नहीं कर सकते हैं उसके लिए आपको hand grinder की जरुत पड़ती बट दोस्तो मैं इसी से कट करके आप लोगो दिखाऊंगा दोस्तो उसके लिए बस एक छोटा से टूल्स की जरूत होगी जिसके साइता से हम इस deferl machine से किसी भी लोहे की समान को कट कर सकते हैं दोस्तो वो तूल्स क्या है और दोस्तों हम कैसे इसको cut करेंगे लोहे के rod को या किसी भी pipe को तो ये जानने के लिए हमारे इस वीडिए को आप पूरा देखिए तो चलिए दोस्तो वीडियो को start करते हैं तो दोस्तो किसी भी लोहे के चीज को काटने के लिए हमें इस तरह के tools की जरुत पड़ेगी दोस्तों ये tools जो है आपको किसी भी hardware के दुकान में easily मिल जाएगा और दोस्तों अगर आप online इसको purchase करना चाते हैं तो आप online भी purchase कर सकते हैं उसका link मैंने description में दे दिया है दोस्तों इसको कैसे set करना है वही चीज मैं आप लोगों बताऊंगा भी तो दोस्तों ये देखिए ये इस तरह से nut होता है इस पे आप दोस्तों ये वाला जो है ring type का है इसको मैं इस पे इस तरह से लगा दूँगा अब दोस्तों लोहे काटने अली जो blade आती है तो दोस्तों ये लग चुका है अब दोस्तों इसको मैं अपने drill machine में set करूँगा उसके बाद आपको काट के दिखानुगा तो चलिए दोस्तों मैं इसको drill machine में set कर लेता हूँ तो दोस्तों इस plate को तो दोस्तों इस tools को मैंने लोहे काटने अले blade में set कर दिया था तो दोस्तों इस tools को मैंने लोहे काटने अले blade में set कर दिया था अब दोस्तों हम अपने drill machine में इसको set करेंगे तो दोस्तों इसको मैंने कुछ इस तरह से इसमें लगा दिया है अब दोस्तो इस टूल्स की मदद से हम इसको कस लेंगे ताकि ये अच्छे से टाइट हो जाए ताकि इधर उधर भागे ना तो चलिए दोस्तो इसको पहले हम टाइट कर लेते हैं देखिए दोस्तों मैंने इसको टाइट कर लिया है अब दोस्तों इसके उपपर वाले अब दोस्तों इसके उपपर वाले चूड़ी को भी थोड़ा मैं टाइट कर लेता हूं इसके लिए दोस्तों कुछ इस तरह का एक चाब ही आता है इससे मैं इसके उपर वाले इससे को भ तो यह दोस्तों टाइट कर लिया है मैंने, अब दोस्तों यह मेरा लोहे काटने के लिए तयार हो चुका है, तो चलिए दोस्तों अब मैं इस टूल से किसी लोहे के पाइप को कट करके आप लोगो दिखाऊँगा, तो चलिए स्टाट करते हैं, तो दोस्तों मैंने एक लोहे क पुराना पाइप ले लिया है इस पाइप को अब मैं इस डिल मसीन से कट करूँगा तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम इस डिल मसीन को प्लग में लगा लेते हैं तो दोस्तों मैं इसको प्लग में लगा लिया है कर दिया है अब दोस्तों मैं इस लोहे के पाइप को कट करूंगा तो यह देखिए दोस्तों मेरा यह बिल्कुल तयार है यह बिल्मसीन तो अब मैं इसको कट करके आप लोगों दिखाता हूं कि δूस्तों इसको मैं कट करओंगा तो यह इस लिए मैंने इसको वगड़ने के लिए बोल दे अविए दोस्त को तो अब मैं इसको करओंगा तो चलिए दूस्तों ने तयार है वेज़ए कर दो का ना मेर तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसको मैंने एकड़मी कट कर लिया है इसमें थोड़ा सा बचा हुआ है इसको मैं इसे मोल के पूरा रख कर दिया है तो इसतरह से आप किसी भी लोग की चीτथ को ढ़ल मसीन से इसली काट सकते वड्सको काटने के लिए आपको थोड़ा सा केर्फुली रहना पढ़ेगा तो इसको अगर आप काटे इस तरह के डिल मसीन से को भी चीज तो पिर मद दूस्तonn आज के लिए बस इतना ही वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दिजेगा कमेंट कर दिजेगा और शेयर भी कर दिजेगा चलिए दस्तों आपके आपके लोग से नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए गुर्पाई